हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज हम बनाएंगे rabri. Rabri बनाने में थोड़ा सा समय लगता है, लेकिन बहुत ही कम सामानों से rabri बनकर तैयार हो जाता है। तो आज हम आपको कम दूध में गाढ़ी rabri बनाना सिखाएंगे। तो चलिए इस रेसिपी को हम बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम गैस पर कढ़ाई रखेंगे। तो यहाँ पर हमने थोड़ा सा आटा लिया है, तो आटा को हम भून लेंगे। तो आटा को आप धीमी आंच पे भूनिएगा, नहीं तो आटा जो है वो जल्दी जल जाता है। इसीलिए जैसे हम हलवा के लिए आटा भूनते हैं ना, उसी तरह हम इसे भून लेंगे। तो देखिए हमारा आटा जो है वो भून गया है। तो अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। तो आटा निकाल कर हमने कढ़ाई को साफ़ कर लिया है। तो फिर हम इसी कढ़ाई में डालेंगे दूध। तो यहाँ पर हमने दो litre दूध लिया है। हम यहाँ पर गाय का दूध लिए हैं, आप भैंस के दूध में भी बना सकते हैं। भैंस का दूध जो होता है वो गाढ़ा होता है और rabri जो होती है उससे जल्दी ही गाढ़ी वह हो जाती है। और गाय का दूध थोड़ा सा पतला होता है, इसलिए इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है। तो दूध को हम लगातार चलाते रहेंगे। तो देखिए हमारा दूध जो है वो बॉयल होने लगा है। गैस के फ्लेम को हम लो कर देंगे, नहीं तो हमारा दूध जो है वो गिर जाएगा। और जब हमारा दूध नीचे चला जाएगा तो हम गैस को हाई फ्लेम पर कर देंगे, ताकि हमारा दूध जो है वो जल्दी से गाढ़ा हो जाए। और साइड साइड में ये जो दूध लग रहा है ना, इसे हम छुड़ाते रहेंगे। तो हमारा दूध जो है वो पहले से गाढ़ा हो गया है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने लिया है बारीक कटे हुए नारियल, बारीक कटे हुए बादाम, बारीक कटे हुए काजू। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा ठंडा दूध लेंगे और जो हमने आटा भुना था ना, उसे हम दूध में डालकर घोल लेंगे। तो यहाँ पर हम पाँच चम्मच आटा डालेंगे, ज़्यादा आटा नहीं डालेंगे। जितना में कि हमारा rabri जो है वो गाढ़ी हो जाए उतना ही हम डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालना है। दूध में आटा डालकर हम अच्छी तरह इसे घोल लेंगे। आप बिना आटा के भी बना सकते हैं। आटा डालने से क्या होता है कि हमारी rabri जो होती है वो थोड़ा सा जल्दी से गाढ़ी हो जाती है और खाने में भी टेस्ट थोड़ा सा अलग आता है। तो आप सिर्फ दूध का भी rabri बना सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास दूध कम है तो आप इस तरह rabri बना सकते हैं। या फिर अगर आपके पास समय कम है और rabri बनाना है तो आप इस तरह आटा डालकर rabri जल्दी से बना सकते हैं। तो देखिए हमारा दूध जो है पहले से काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा हो गया है। ऐसे ही लगातार हम इसे चलाते रहेंगे।
तो अब हम घोला हुआ आटा डालेंगे इसमें। तो एक छन्नी लेंगे और उसमें आटा छान देंगे। छानने से क्या होता है कि गेहूँ का आटा थोड़ा सा मोटा होता है तो उससे थोड़ा सा मोटा जो भाग होगा वो ऐसे छन जाएगा। तब इस तरह चम्मच से चला दें और इसे साइड से हम चलाते भी रहेंगे। तो देखिए इसी तरह हम सारे आटे को छान लेंगे। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आटा डालने से इसमें आटा का टेस्ट आता है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हमने आटे को अच्छी तरह भून लिया था, तो इसमें आटा का टेस्ट बिल्कुल भी नहीं आएगा, इसीलिए हम इसमें थोड़ा सा आटा डाले हैं, ज़्यादा आटा नहीं डालेंगे। तो देखिए हमने आटे को घोल कर अच्छी तरह डाल दिया है। अब इसे हम लगातार चलाते रहेंगे। गैस को हम लो मीडियम पर रखेंगे। अब हम यहाँ पर एक कटोरी चीनी लिए हैं। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ऐसे rabri में कम ही मीठा सही रहता है क्योंकि हमारा दूध भी पहले से मीठा होता है। तो यहाँ पर हम सारे ड्राई फ्रूट्स को भी डाल देंगे और डालकर हम इसे अच्छी तरह चला देंगे। फिर हमने यहाँ पर लिया है आधा छोटी चम्मच इलायची पाउडर। अगर आपको इलायची पाउडर पसंद है तो आप डालिए, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। यहाँ पर हमने सारी चीज़ों को डाल दिया है। अब इसे अच्छी तरह ऐसे चलाते रहेंगे। अब इसे बिल्कुल भी नहीं छोड़िएगा बीच में, नहीं तो आपका rabri बेकार हो सकता है। तो देख सकते हैं आप कि आटा डालने से हमारा rabri जो है वो कितना गाढ़ा हो गया है और बहुत ही कम समय में हमारा rabri बनकर तैयार हो भी हो गया है। देखिए हमारा rabri लगभग गाढ़ा हो गया है। तो थोड़ा देर इसे और हम चला लेते हैं। अब हम गैस को लो मीडियम पर रखे हैं। तो हमारा rabri हो गया है, तो हमने गैस को बंद कर दिया है। तो अब इसे हम ठंडा होने के बाद सर्व कर लेंगे। तो हमारा rabri जो है वो ठंडा हो गया है, तो इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो देखिए हमारा rabri कितना गाढ़ा और कितना थिक बना है। अभी हमारा rabri जो है थोड़ा सा हल्का सा गर्म है, ये ठंडा होगा जितना उतना ही गाढ़ा होगा। तो आप इसे थोड़ा सा पतला होने पर ही गैस से उतार दें।
और थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स लेकर ऐसे हम ऊपर से सजा देंगे। तो हम rabri को खाने के साथ परोसेंगे। तो खाने में हमने यहाँ पर बनाया है सब्ज़ी, ये आलू चने की सब्ज़ी है और ये हमारा rabri रहा और साथ में पूरी भी है। तो हमारा गर्मा गर्म थाली रेडी है खाने के लिए। आपको जैसे मन करे आप वैसे इस rabri को खा सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो। अगर हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक ले बाय।